Hello friends, welcome to my YouTube channel Tadka Rasoi Me. आज हम बनाने वाले हैं चाट। वो इस चाट को हम एंजॉय कर सकते हैं व्रत में। तो चाट खाना सभी को बहुत ही पसंद होता है, तो क्यों ना हम इसे व्रत में बनाया जाए, क्योंकि व्रत में भाई तो हमें ये चटपटी चीज़ें और भी खाने का मन करता है। तो बस उसी के लिए मैं लेके आई हूँ यहाँ पे आलू चाट की रेसिपी। तो चलिए देखते हैं कि इस चाट को कैसे बनाया जाता है। चाट बनाने के लिए सबसे पहले हम चटनी तैयार करेंगे। तो उसके लिए मैंने यहाँ पे ली सामग्री है, इसको हम डालेंगे मिक्सी के जार में। तो उसके लिए मैं यहाँ पे डाल दे रही हूँ पुदीना पत्ता। इसी के साथ में हम डालेंगे यहाँ पे एक चम्मच रोस्ट की हुई मूंगफली। हम डालेंगे हम इसमें अदरक। तो यदि व्रत में आप अदरक नहीं खाते हो तो न डालें। इसी के साथ में हम डालेंगे हरी मिर्च। तो मैंने यहाँ पे चार हरी मिर्च को ऐसे कट करके डाला है। जितना तीखा आपको बनाना हो उस अनुसार आप मिर्च को डाल लें। इसमें हमने डाल लिया है सेंधा नमक, यानी व्रत वाला नमक। इसमें डालेंगे हम एक नींबू का रस और ये हमने डाल दिया है धनिया पत्ता। अब इन सभी को हम एक साथ में पीस लेंगे। तो ये देखिए फ्रेंड्स, इसमें इसी तरह से एकदम थिक चटनी बना के तैयार करनी है। तो इसे मैं पानी न डालें पीसते समय, ये इसे ऐसे ही अच्छे से पीस लें। नींबू के रस से ये अच्छे से पीस जाती है। तो ये चटनी हमारी बनके तैयार हो गई है फ्रेंड्स। तो यदि आप अदरक ना खाते हो तो उसकी जगह पे आप दो तीन काली मिर्च डाल लें। तो अब हमने यहाँ पे आलू को कट करके इस तरह से देखिए बड़े बड़े टुकड़े में कट करके इसे दो बार हमने पानी से अच्छी तरह से धुल लिया था और इसे पाँच दस मिनट के लिए हमने ऐसे पानी में ही छोड़ दिया था। अब इसे हम हल्के हाथ से थोड़ा मसल के पानी से अलग कर लेंगे, यानी इसे हम छान लेंगे। तो इस तरह से हमने थोड़े मोटे मोटे पीसेस में ही आलू को कट किया है। तो इसे हम एक प्लेट में निकाल लेते हैं। फिर इसे हम टॉवेल पे रख के इसके पानी को सुखा देंगे, जिससे कि फ्राई करते समय ये पानी ज़्यादा ऑयल के छींटे ना आए। तो इस तरह से एक सूखे टॉवेल पे साफ आप इसे आलू को फैला दें और इसके एक्स्ट्रा पानी को आप पोंछ दें, जिससे कि इसे फ्राई करते समय इसके ऑयल के छींटे ना आए। तो बिल्कुल इस तरह से हमें आलू को पोंछ के तैयार कर लेना है। तो ये देखिए फ्रेंड्स, आलू को ऊपर अब पानी बिल्कुल भी नहीं है, तब इसे हम एक प्लेट में रख लेते हैं। अब इसे हम छानने के प्रोसेस में चलते हैं। तो उसके लिए हमने यहाँ पे ऑयल को रखा है गर्म होने के लिए। तो इसमें ऑयल हमारा अच्छे से गर्म है, तो इसमें हम डालेंगे आलू। अब मीडियम फ्लेम पे हम आलू को अच्छा सा गोल्डन ब्राउन होने तक फ्राई करेंगे। आप व्रत में ऑयल या घी जो भी यूज करते हो उसी में आलूओं को फ्राई कर लें। तो हमने आलू को डाल दिया है। इसे हम उलट पलट के अच्छा सा गोल्डन ब्राउन होने तक फ्राई करेंगे। और ध्यान रखिएगा फ्रेंड्स, हम इसे मीडियम फ्लेम पे ही फ्राई करेंगे, जिससे हमारे आलू अच्छे से पक भी जाएंगे। तो इस तरह से उलट पलट के इसे फ्राई कर लें। आप चाहें तो इस स्टेज में आलू को निकाल लें। फिर जब आपको चाट बनाना हो यानी खाना हो तब आलू को फिर से ऑयल में फ्राई करें और उसे चाट बना के एंजॉय करें।
तो ये देखिए कितना अच्छा कलर आ रहा है। अभी इसे थोड़ा सा हम और फ्राई कर लेते हैं। तो ये देखिए फ्रेंड्स, अब आलू हमारे अच्छे से फ्राई हो गए हैं। तो इन्हें अब हम छान लेंगे, यानी इन्हें अब निकाल लेते हैं। तो ये देखिए कितना मस्त कलर आया है। आलू को तो ऐसे ही देख के मुंह में पानी आ जा रहा है। तो इसी तरह से हम सेकेंड बैच के भी आलू को फ्राई कर लेंगे, यानी बाकी बचे आलू को भी हम ऑयल में डाल के फ्राई कर लेंगे और इन्हें भी हम मीडियम फ्लेम पे ही फ्राई करेंगे। तो ये लीजिए फ्रेंड्स, हमने यहाँ पे आलूओं को फ्राई करके निकाल लिया है। इसे हमने डाल दिया है यहाँ पे एक बाउल में। इसमें अब हम डालेंगे अपनी हरी चटनी, जो हरी चटनी हमने तैयार की थी। तो जो सारा टेस्ट है ना वो इस चटनी से ही आने वाला है। तो अब जितना तीखा या चटपटा बनाना चाहें उतनी आप चटनी को ऐड करें। उसी के साथ में हम इसमें डालेंगे भुना हुआ जीरा पाउडर, साथ ही में डालेंगे व्रत वाला नमक यानी कि सेंधा नमक। अब इन सभी को कर लेंगे मिक्स। अब इसमें हमें कुछ भी नहीं डालना है। तो ये लीजिए फ्रेंड्स, हमारी चाट बनके तैयार हो गई है। तो इसे हम निकाल लेते हैं प्लेट में। भाई इस चाट को खाने में तो बहुत ही मज़ा आने वाला है। हरी चटनी से ये लटपट आलू ब्राउन ब्राउन, इस चाट में तो बहुत ही मज़ा आने वाला है। इसे व्रत में क्या आप तो इसे ऐसे भी बना के एंजॉय करेंगे, जो व्रत नहीं होंगे वो भी इसे बनाएंगे और इसे एंजॉय करेंगे। तो बस इसके ऊपर से डाल लेते हैं हम थोड़े से अनार के दाने और ये हमारी चटपटी सी एकदम खट्टी वाली चाट बनके तैयार हो गई है। तो आप भी इसे बनाइए फ्रेंड्स, इसे एंजॉय कीजिए। यदि मेरी रेसिपी आपको पसंद आई हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब करें और इसी आने वाली नई नई वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे इसके लिए बेल आइकन को प्रेस करना ना भूलें। तो मिलते हैं हम एक न्यू रेसिपी के साथ, तब तक के लिए हंसते रहिए, मुस्कुराते रहिए।